नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस पियार और मैं हूँ आपके साथ रुचिकराज भारी बारिश की वज़े से अब जारखंड के साथ साथ बिहार की भेस्थेती खराब होती जारी है जी हाम आपको बताएं कि लगातार मौसम बिभाग की तरफ से हाई अलर्ट जारी किया जा रहा है लेकिन बिहार में भी अब नदियों की उफान से ततबंध तूट रहे हैं जैसे कई निचले इलाके में पानी घुसाया है इसे किसानों को काफी दिकतों का सामना करना पर रहा है क्योंकि जैस भी किसान के खेत में पानी घुजगिया है फसलों का काफी नुकसान हो रहा है और आपको ये भी बताते चलें कि नालंदा बिहार सरीफ पटना गया इन सब जिलों में अभी जलस्तर क्या है और कितनी बारिश होने से जलस्तर बढ़ सकती है और जिससे बाट की स्थिती उत्पन हो सकती है आई हम आपको इस पूरे वीडियो में डीटेल से बताते हैं पश्च मिलाके से होकर गुजडने वाली लोकाईन नदी ने रौदर रूप ले लिया है कराय सुपराई में एक तो हिलसा में चार जगों पर नदी का ततबंध तूट गया है एकंग सराई में राडीली छिलका के उपर से पानी का तेज बहाव हो रहा है चार गाउं में बाट का पानी घुसाया है करीब 49 गाउं में खेत जल मगन हो गया है धान और सबजी की फसलें जल समाधी ले ली है इधर जिला मुख्याले बिहार शरीफ से निचले इलाके वह रऊई में पचाने तवाही मचा दी है आपको बताते चलें कि औरंगाबाद के रफी गंज प्रखंड श्रेत्र के धावा एवं मदार नदी में अधिक पानी होने से बिभेने जगों का अवागमन ठप हो गया है शुक्रवार एवं शनिवार को लगतार बारिश होने से धावा एवं मदार नदी उफान पर है सोन नदी का जलस्तर रविवार को सुबह तक साड़े तीन लाग एक्योसिक पार कर चुका है इस कारण सोन टट पर रहकर खेती करने वाले सांके कि नजर आए हैं कि सानों की माने तो करीब पांच लाग की सबजी के फसल का नुकसान भी हुआ है खेत जलमगन होने से धान की फसले को बड़ा नुकसान होने की संभावना है उधर सोन नदी का भी जलस्तर बढ़ रहा है अगर बात कर लें दूसरी तरफ नदियों की जलस्तर की तो राज की दूसरी नदियों का जलस्तर तो नीचे आने लगा है लेकिन गंगा के जलस्तर म पर बहाय शेत्र 1.10 लाख और बराज पर 1.24 लाख घंसेक आ गया है लेकिन नदी का जलस्तर अभी खगडिया में लाल निशान से लगभग 121 सेंटिमीटर उपर है गया और आसपास के जिलों में पिछले कुछ दिनों में हुई बारिस से सैंक्र एकर फसल पानी में डूब ग उटने की वज़े से पानी सरक और खेतों में घुसाया है भैरवा में भी धान का पौधा पानी में डूब गया है तो इस तरीके से अब बारी बारिश की वज़े से लगतार इस्थिती खराब होती जारी है कई जगहों पर तत्बंध तूट चुके हैं तो कई जगहों की इ इस्थिती अभी गंभीर बताए जारी है यानि कि अगर हम गंगा की बात करने तो गंगा का भी जलस्तर अभी लाल निशान से तो नीचे है लेकिन अगर भारी बारिश होती है तो वो भी लाल निशान से उपर आ जाएगा जिसके बाद जो गंगा से सटे इलाके हैं वहां परबाड आने की स्थिती उत्पन हो सकती है। इसलिए सरकार को एक पुखता इंतजाम करने चाहिए ताकि बाड की स्थिती को रोका जा सके क्योंकि लगतार मौसम विभाग की तरफ से हाई अलर्ट जारी किया जा रहा है कि भारी बारिश होने की संभावना है सासत बजरपात की भी हाई अलर्ट जारी किये जा रहे हैं लेकिन अब तक ऐसे कोई भी इंतजाम सरकार की तरफ से देखने को नहीं मिले हैं जिससे की बार्ट की इस्तिती को रोका जा सुके आपको बताए कि पश्चिम चंपारत में अभी भी बार्ट की इस्तिती बनी हुई है लगतार असम बिभाग की तरफ से भी ये अलर्ट जारी किया जा रहा है कि भारी बारिश होनी की संभावना है इसलिए सरकार को एक पुक्ते इंतजाम करने चाहिए ताकि आने वाली जो समय है उसमें अगर भारी बारिश हो भी तो वाट की इस्तिती कम सिकम उत्पन्य ना हो और लो मुद्दों पर ध्यान देना चाहिए और आगे की इस्थिती का जाय जा लेते हुए कोई ऐसे बुक्ते इंदजाम करने चाहिए जिससे की बाट की इस्थिती को बिहार में रोका जा सके और भी ऐसे तमाम ख़बरों के लिए मरसद बने रही है और देखते रहे हैं न्यूस प